हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है shubhamrao और आप सभी का स्वागत है हमारे नए YouTube channel studywithnitians में। मैं खुद एक एनआईटीएन हूँ और मैं एनआईटी रायपुर से बीटेक हूँ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। तो आज हम लोग एक स्पेशल लेक्चर करने जा रहे हैं जो कि बेसिकली मैं अपने स्टूडेंट्स के लिए बना रहा था और लेक्चर का नाम है आपका गोदावरी अपवाह तंत्र। इसमें हम लोग जो है पूरे नदियों के बारे में जो डिटेल से पढ़ेंगे जो भी इस अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती हैं। इससे पहले जो है मैंने तीन अपवाह तंत्र के प्रीवियस लेक्चर्स बना दिए हैं। अगर आपको वो लेक्चर सीरीज देखनी है तो आप ऊपर जाइए आई बटन पे, आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप लिंक पर टैप करके पहले उन वीडियोस को देखिए, उसके बाद गोदावरी अपवाह तंत्र का हिस्सा देख लीजिएगा तो आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, इसके अलावा दो और नदी जल अपवाह तंत्र बच गए हैं आपका सोनगंगा अपवाह तंत्र, जिसके बारे में हम लोग बाद में डिस्कस कर लेंगे, और एक महानदी अपवाह तंत्र जिससे आपकी छत्तीसगढ़ की भी पूरी नदियाँ कवर हो जाएगी। तो ये भी लेक्चर जो है मैं टाइम टू टाइम बनाऊंगा। ठीक है, अभी फ़िलहाल हम लोग गोदावरी अपवाह तंत्र कर लेते हैं। ठीक है, एक ज़रूरी सूचना कि आ, हमारे जो टेस्ट सीरीज से रिलेटेड जो है इन्फॉर्मेशन आपको थोड़े देर में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आपको एक सेपरेट वीडियो बना के। ठीक है, जो सज्जन जानना चाहते थे। इसके अलावा अगर आप इस चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन चेकआउट करके Facebook, Watsapp, twitter और Instagram का लिंक के साथ साथ Telegram का भी लिंक आपको मिल जाएगा। वहाँ जाके हमको कंपलसरी फॉलो कर लीजिए। Watsapp वाले लिंक पे अगर आप टैप करके अपने नाम और लोकेशन के साथ भेजेंगे तो मैं आपको Watsapp सपोर्ट ग्रुप में जोड़ लूँगा। लड़के एवं लड़कियों के लिए अलग अलग ग्रुप है और लगभग 400 के आसपास मेंबर है उसमें, तो आप भी ग्रुप का हिस्सा बनिए और जो भी सर्विसेज मिलती है उसका फ़ायदा उठाइए। ठीक है, और हाँ, एक और रिक्वेस्ट, प्लीज़ वीडियो को लाइक, नीचे कमेंट में थम्स अप और वीडियो को एंड तक बिना स्किप करे देखें। और नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें, उससे मेरे वीडियो के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलते रहेंगे। ठीक है, तो चलिए चालू करते हैं आज का लेक्चर। गोदावरी अपवाह तंत्र ये छत्तीसगढ़ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और आपका इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से तो है ही इंपॉर्टेंट। ठीक है, छत्तीसगढ़ की जो मुख्य सहायक मुख्य नदी है जो साउथ बस्तर के एरिया के में जो गुजरती है उसका नाम है इंद्रावती नदी और वो गोदावरी अपवाह तंत्र का हिस्सा है। ठीक है, तो आपको मेंस में जो है वो लिखने को आ सकता है, तो मैं दोनों तरीके के फैक्ट्स आपको बताऊंगा जो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इस लेक्चर को ध्यान से देखिएगा। गोदावरी अपवाह तंत्र जो है छत्तीसगढ़ का टोटल 38,694 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया अधिग्रहण करता है। ठीक है, अलग अलग बुक्स में जो है वो अलग अलग डेटास दिए हैं। ठीक है, लेकिन आपको लगभग ये याद रखना है कि अगर आपको डाटा लिखना है मेंस में तो हमेशा लगभग में लिखिएगा, क्योंकि एग्जैक्ट डाटा जो है वो छत्तीसगढ़ का किसी भी बुक में अवेलेबल नहीं है। तो लगभग उनतालीस हज़ार किलोमीटर ऐसा लिख देंगे तो आपका काम हो जाएगा वहाँ पर। ठीक है, प्रीलिम्स में जो है ये इस तरीके के फैक्ट्स पूछना मेरे ख्याल से संभव नहीं है, पर CGPSC क्या कर सकते हैं। लगभग अड़तीस हज़ार छः सौ चौरानवे स्क्वायर किलोमीटर, क्योंकि मैंने एक बुक में देखा था, मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, और जो छत्तीसगढ़ के टोटल एरिया का जो है वो आपका 28.62% एरिया जो है वो कवर अप करता है। ठीक है, एक और फैक्ट दिया था आपके छत्तीसगढ़ समग्र की बुक में, और उसमें ये था कि गोदावरी अपवाह तंत्र को और महानदी अपवाह तंत्र को अलग करने वाली घाटी का नाम क्या है? तेलिन घाटी। इसको जरूर याद रखिएगा, ये आपके प्रीलिम्स फैक्ट में आपको क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, अब देखते हैं गोदावरी नदी के बारे में। गोदावरी नदी जो है आपके नासिक के पास स्थित त्र्यंबकेश्वर नाम की एक जगह है, वहाँ से निकलती है और वहाँ से निकल के जो है वो महाराष्ट्र में बहती है। महाराष्ट्र में बहने के पश्चात जो है आपके छत्तीसगढ़ में भी थोड़ी दूर तक बहती है। ये है भद्रकाली। भद्रकाली से के लिखा है जो मैंने, कोटेरू करके एक जगह है, कोटेरू, ठीक है, कोटेरू, ठीक है, कोटेरू तक की जगह तक में छत्तीसगढ़ में बहती है और उसके पश्चात जो है वो आपके तेलंगाना से होते हुए, आपके आंध्र प्रदेश से होते हुए आपका बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ठीक है, तो ये पूरा लाइन है, हम लोग इसके बारे में वन बाय वन करके देखते हैं। सबसे पहले हम लोग महाराष्ट्र में देखते हैं तो महाराष्ट्र में वर्धा, पेनगंगा और वेनगंगा इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। ठीक है, इस वेनगंगा में जो है वो आपके छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की सीमा बनाने वाली एक नदी है जिसका नाम है बाघ नदी। ठीक है, बाघ नदी जो है वो आकर इस वेनगंगा नदी में गिरती है। ठीक है, अगर आप कभी आप नागपुर की तरफ जाते हो रायपुर से, तो आपको ये बाघ नदी जो है वो आपके रेलवे रूट में भी पड़ती है, आप देख सकते हो उसको। तो ये बाघ नदी से जो है वो के बाद का जो एरिया है वहाँ से महाराष्ट्र चालू हो जाता है। ठीक है, तो ये छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की सीमा बनाते हुए जो है आपका वेनगंगा नदी जो है उसमें गिर जाती है। ठीक है, नीचे से एक नदी आती है जिसका नाम है माजरा। ठीक है, ये माजरा नदी जो है इसमें एक परियोजना बनी हुई है जिसका नाम है निजाम सागर परियोजना। ठीक है, नाम याद रखना, निजाम सागर। ठीक है, इसके अलावा जो है महा सॉरी गोदावरी नदी में जो है सबसे बड़ी परियोजना जो कि महाराष्ट्र में बची, बनी है जिसका नाम है जायकवाड़ी परियोजना। और जायकवाड़ी परियोजना जो है कि एक सिंचाई परियोजना है, जायकवाड़ी नाम है इसका। ठीक है, जायकवाड़ी परियोजना ये महाराष्ट्र में बनी हुई है गोदावरी नदी में। इसके पश्चात जो है यहाँ पर स्थित है भद्रकाली, और भद्रकाली में जो है यहाँ पर उड़ीसा से एक नदी निकलती है जिसका नाम है इंद्रावती नदी। ठीक है, अब इसके बारे में बेसिक फैक्ट, उन इंद्रावती नदी का उद्गम कहाँ से होता है। अच्छा, एक और दो फैक्ट मैं बताना भूल गया। गोदावरी नदी को जो है वो दक्षिण भारत की गंगा बोलते हैं। ठीक है, मैंने आपको कावेरी अपवाह तंत्र बताया था, उसमें मैंने आपको बताया था कावेरी को दक्षिण गंगा कहते हैं और दक्षिण भारत की अगर गंगा बोले तो वो गोदावरी नदी को कहते हैं। अब ये दक्षिण भारत और दक्षिण गंगा क्या है, देखिए, अगर पवित्रता को आधार बनाया जाए तो जितनी पवित्र नदी जो है गंगा नदी है, उतनी साउथ इंडिया के लोगों के लिए जो है पवित्र नदी वो है कावेरी नदी है, इसलिए उसको दक्षिण गंगा बोला जाता है। ठीक है, सेकंड चीज है जो दक्षिण भारत की गंगा, दक्षिण भारत की गंगा जो है वो आपके गोदावरी नदी को बोला जाता है। उसका रीज़न क्या है कि हम लोग यहाँ पे आधार बना रहे हैं इसकी लंबाई को। गोदावरी नदी लगभग लगभग चौदह पैंसठ किलोमीटर लंबी है, ठीक है, और गंगा लगभग छब्बीस सौ किलोमीटर के आसपास की लंबी है। तो हम लोग जो है ये साउथ इंडिया की सबसे लंबी नदी है, इसलिए इसे दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं। तो यहाँ पर जो आधार है वो लंबाई का आधार है, ना कि पवित्रता का। इसलिए दक्षिण भारत की गंगा अगर आपको कभी भी पूछे तो आप गोदावरी को लगाइएगा, और आपका जो दक्षिण गंगा अगर पूछे तो वो आप कावेरी को आंसर लगाइएगा। ठीक है, इंद्रावती नदी, इंद्रावती नदी की लेंथ है 264 किलोमीटर और ये कालाहांडी जिला, धर्मजयगढ़ तहसील, सॉरी धर्मगढ़ तहसील, धर्मगढ़ तहसील, ओके, धर्मजयगढ़ तो आपके रायगढ़ में है, धर्मगढ़ तहसील, कालाहांडी जिला और मुंगेर की पहाड़ियों से जो है वो आपके इंद्रावती नदी निकलती है। ठीक है, दो सौ चौंसठ किलोमीटर इसकी लेंथ है टोटल। ठीक है, यहाँ पर उसमें एक नदी गिरती है जिसका नाम है नारंगी नदी। ठीक है, नारंगी नदी के तट पर जो है वो आपका के फॉर आपका कोंडा गांव शहर जो है नारंगी नदी के तट पर स्थित है। और इसमें एक परियोजना बनी है जिसका नाम है कोसार टेडा। कोसार टेडा परियोजना जो है वो आपकी नारंगी नदी पे, ठीक है, कोसार टेडा परियोजना जो है वो आपकी नारंगी नदी पे है। इसके बाद एक नदी और आती है कोंडा गांव से जिसका नाम है बोर्डिंग नदी, और बोर्डिंग नदी भी जो है आपके इंद्रावती नदी में गिरती है। इंद्रावती नदी को एक और नाम से जाना जाता है मंदाकिनी नदी के नाम से। ठीक है, अब ये फैक्ट बुक्स में दिया है आपके, आ, तो कहीं कहीं आपको अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप मंदाकिनी नदी जो है वो इंद्रावती नदी को बोलते हैं। हालांकि इस टाइप का एक ट्रिकी क्वेश्चन आपके एक बार पीएससी में आ चुका है जिसमें वो पूछा था कि महानंदा नदी किस नदी का नाम है। ठीक है, ऐसी कुछ क्वेश्चन आया था। ठीक है, तो बहुत लोगों ने महानदी लगा दिया था, बाद में विवाद होने पर CGPSC ने जो है उसका आंसर डिलीट कर दिया, नन ऑफ this ले लिया था I guess. तो इस तरीके के विवादित प्रश्न पूछता रहता CGPSC, आपको अपने विवेक से आंसर लगाना है। ठीक है, इसके बाद उत्तर से एक और नदी आती है जिसका नाम है गुडरा नदी, जो कि आपके नारायणपुर जिला में स्थित है। एक और नदी जो है नारायणपुर की, उसका नाम है निब्रा नदी। निब्रा की जो सहायक नदी है जिसका नाम है जाटलूर। ठीक है, जाटलूर नदी, नदी नहीं है ये एक्चुअली नाला टाइप का, जाटलूर।
ठीक है, इस जाटलूर नाले में जो है बेसिकली आपके प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ पाए जाते हैं। छत्तीसगढ़ में कुछ कुछ एरिया है जहाँ पे प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ पाए जाते हैं, जैसे कि आपका यहाँ पर आ, मैं आपको बताऊंगा कांगेर वैली वाटर जो आपका वाटरफॉल है, ठीक है, कांगेर जलधारा वाटरफॉल, उसमें एक्चुअली भैंसाधरा नाम की एक जगह है जहाँ पे प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ पाए जाते हैं। इसके अलावा अभी हाल ही में पेपर में आया था, यहाँ पे मुचनार नारा करके एक जगह है इंद्रावती नदी पे, वहाँ पे भी प्राकृतिक रूप से मगरमच्छों की संख्या देखी गई है। ठीक है, ये करंट का न्यूज़ है। इसके अलावा जाटलूर नदी पे जो है वो प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ पाए जाते हैं। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में ये तीन जगह जो है जहाँ पर प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ पाए जाते हैं। इसके अलावा जो है आपका जैसे पता होगा जांजगीर चांपा में कोटमी सुनार करके एक जगह है जहाँ पर हम लोग आर्टिफिशियल तरीके से जो है मगरमच्छ का पालन कर रहे हैं। इसके अलावा नया रायपुर के जंगल सफारी में भी जो है योजना है आपके आर्टिफिशियल तरीके से जो है वो मगरमच्छ का पालन किया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा मेरे ख्याल से खूंटाघाट डैम में भी जो है वो आपके मगरमच्छ पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये सारे जगह जो है वहाँ पर छत्तीसगढ़ में मगरमच्छ पाए जाते हैं। तो आपको जाटलूर नदी का नाम याद रखना है। ठीक है, इसके बाद एक नदी और आती है जिसका नाम है कोटरी नदी। कोटरी नदी जो है वो कुलझाड़ी के पहाड़ी आपका मोहला मानपुर तहसील आपके राजनांदगांव से निकलती है। अब वो राजनांदगांव नहीं है, वो मोहला मानपुर जो है वो अलग जिला बन रहा है। ठीक है, तो हम लोग जब फैक्ट पढ़ते थे उसमें थोड़ा करेक्शन कर लेना। इसको परलकोट नदी भी बोलते हैं। इस परलकोट नदी में जो है एक जलाशय है जिसको गेंद सिंह जलाशय या फिर परलकोट जलाशय बोलते हैं। ठीक है, तो आपको पता होगा गेंद सिंह जैसा कि हमारे छत्तीसगढ़ के प्रथम शहीद माने जाते हैं। 1825 में जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनको हैंग कर दिया था। परलकोट विद्रोह का नाम आपने सुना होगा। ठीक है, स्वतंत्रता संग्राम के पहले शहीद जो है वो वीर नारायण सिंह है, जबकि छत्तीसगढ़ के पहले शहीद जो है वो गेंद सिंह को माना जाता है। तो आपको इतना फैक्ट तो पता ही होगा। तो परलकोट नदी या फिर आपके कोटरी नदी जो है वो आपके नॉर्थ से इंद्रावती नदी में गिरती है। ठीक है, इंद्रावती नदी जो है वो उसके शहर तट पर जो है वो आपका जगदलपुर शहर है। इसी के पास में जो है आपका चित्रकूट वाटरफॉल है। ठीक है, लोहांडीगुड़ा तहसील में आपका चित्रकूट वाटरफॉल है। लगभग लगभग 90 फीट इसकी हाइट है और ये बेसिकली जो है वो आपके आपके कर्व शेप में घोड़े की नाल की आकृति में, ठीक है, और 90 फीट इसकी हाइट है। हाँ, 90 फीट I guess height है, हाँ एग्जैक्टली 90 फीट इसकी हाइट है। और इस ये छत्तीसगढ़ का सबसे, छत्तीसगढ़ क्या भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। ठीक है, इसलिए इसको भारत का नियाग्रा भी बोलते हैं।
ठीक है, तो आपको चित्रकूट वाटरफॉल के बारे में याद रखना है, लोहांडीगुड़ा तहसील के पास स्थित है। इसके अलावा बारसूर करके एक जगह है, बारसूर करके एक जगह है, वहाँ पर जो है, जो कि आपके छिंदक नागवंशी राजधानी रह चुका है, बारसूर करके जगह है, वहाँ पर एक वाटरफॉल है इसमें जिसका नाम है सप्तधारा वाटरफॉल। ठीक है, इसको छत्तीसगढ़ का भेड़ा घाट बोलते हैं और इसमें सात धाराएं हैं, जैसे कि आपका बोध धारा, कपिल धारा, पांडव धारा, कृष्ण धारा, शिव धारा, बाण धारा और शिव चित्र धारा। ये सात धाराएं जो है वो आपके सप्तधारा वाटरफॉल का हिस्सा है। तो इसके बारे में आपको याद होना चाहिए। इसे छत्तीसगढ़ का भेड़ा घाट कहते हैं। ठीक है, अब हम लोग साउथ की नदियां इसमें देख लेते हैं। साउथ से जो है आपका दो नदियां, जैसे कि आपका ये है डी फॉर लिखा है डंकनी नदी, ठीक है, डंकनी नदी, और ये है एस फॉर संकनी नदी। ठीक है, डंकनी नदी निकलती है आपके डांगरी डोंगरी की पहाड़ियों से और वो इंद्रावती नदी में गिरती है। ठीक है, इसके अलावा संखनी नदी, संखनी नदी जो निकलती है वो आपके नंदीराज की पहाड़ियों से निकलती है। ठीक है, और ये जाके मिल, ये दोनों जहाँ पे मिलते हैं वो जगह है उसका नाम तारनापाल गांव। ठीक है, और तारनापाल गांव में ही, ठीक है, ये तारनापाल करके एक जगह है वहाँ पे मिलती है। और संकनी और डंकनी नदी के संगम पर ही तारनापाल ग्राम में ही आपका अन्नम देव ने दंतेश्वरी देवी का मंदिर का निर्माण किया था। अन्नम देव जो है काकती डायनेस्टी के शासक थे और उन्होंने काकती वंश की स्थापना की थी और संखनी और डंकनी नदी के तट पर, सॉरी संगम पर जो है उन्होंने आपका दंतेश्वरी माता के मंदिर का निर्माण कराया था। ठीक है, तो आपको इतना याद होना चाहिए। संखनी नदी के बारे में एक फैक्ट जो है आपके स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन में पूछ चुका है। संकनी नदी का जो जल है वो लाल कलर का है क्योंकि यहाँ पे लौह अयस्क पाया जाता है काफ़ी ज़्यादा। बैलाडीला जैसे कि आपको पता होगा कि वर्ल्ड पे काफ़ी फेमस है। बैल के कुबड़ की आकृति की जो है इसके पहाड़ों की है और यहाँ से हम लोग लोहा अयस्क निकाल के जो है वो आप जापान को एक्सपोर्ट करते हैं। ठीक है, और इस लौह अयस्क की प्रधानता के कारण जो इसका नदी का जो जल हो गया वो लाल कलर से हो गया। ठीक है, तो फैक्ट आया था किस नदी का जल रक्ताभ है, रक्ताभ या फिर रक्त के जैसा है। ठीक है, तो रक्त के जैसा मतलब ऐसा वर्ड आया था मेरे ख्याल से, रक्ताभ लिखा था। ठीक है, रक्ताभ या फिर रक्त के जैसा जल है तो उसका आंसर होगा आपका संकनी नदी। ठीक है, ये छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदियों में से काउंट की जाती है, इसको भी ध्यान रखिएगा। इसी के नंदीराज से एक और नदी निकलती है जिसका नाम है नंदीराज। ठीक है, ये भी इंद्रावती नदी में गिरती है। इसके अलावा बीजापुर में जो है चिंदा चिंतावागु करके एक नदी है। ठीक है, चिंतावागु, ठीक है, और ये नदी भी जो है आपके इंद्रावती नदी में गिरती है।
ठीक है, इसको बस्तर की जीवन रेखा बोला जाता है इंद्रावती नदी को। ठीक है, और दो सौ चौंसठ किलोमीटर जैसा कि मैंने बताया इसकी लेंथ है। और ये नदी जो है वो आपके भद्रकाली नाम के स्थान पे गोदावरी से मिल जाती है। छत्तीसगढ़ और आपके महाराष्ट्र की सीमा बनाते हुए यहाँ पे मिलती है। और इसके पश्चात जो है गोदावरी नदी भद्रकाली से कुटेरू नाम के जगह तक बहती है छत्तीसगढ़ में, और उसके बाद जो है वो आपका तेलंगाना होते हुए आंध्र प्रदेश होते हुए निकल जाती है बे ऑफ बंगाल में। ठीक है, गोदावरी नदी में छत्तीसगढ़ की दो नदियां गिरती हैं, जिसका नाम है, एक का नाम है चिंता और एक का नाम है तालपेड़ू। ठीक है, ये चिंता है, ये चिंता वागु है, तो नाम आप क्लियर रखिए, याद रखिएगा। ये चिंता नदी जो है वो गोदावरी की सहायक नदी है, जबकि चिंता वागु जो है आपके इंद्रावती की सहायक नदी है। ठीक है, और इसका नाम है तालपेड़ू। ठीक है, और ये गिरती है आपकी गोदावरी नदी में। इसके बाद जो है यहाँ पर से कोरापुट जिला उड़ीसा से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सबरी नदी। सबरी नदी या फिर इसको कोलाब नदी भी प्राचीन समय में बोला जाता था। ठीक है, कोलाब नदी या फिर सबरी नदी जो है इसमें एक वाटरफॉल पड़ता है जिस सुकमा में, ये सुकमा में वाटरफॉल है जिसका नाम है गुप्तेश्वर वाटरफॉल। ठीक है, गुप्तेश्वर वाटरफॉल आपके सुकमा में पड़ता है। इसकी दो सहायक नदियां हैं। ठीक है, एक का नाम है आपका कांगेर, कांगेर नदी का नाम भी है, और यहाँ पे आपका कांगेर वैली राष्ट्रीय उद्यान भी है। और बेसिकली जिसमें एक वाटरफॉल है जिसका नाम है कांगेर वाटरफॉल। ठीक है, और ये जहाँ पर गिरता है वो एक्चुअली उस प्लेस का नाम है आपका भैंसा दरहा। नाम भैंसा दरहा है, लेकिन उस भैंसा दरहा में जो है वो बेसिकली आपका पाया जाता है मगरमच्छ। मगरमच्छ का प्राकृतिक आवास है। इसके अलावा जो है कुटुमसर की गुफाएं कांगेर वैली नेशनल पार्क में है, जहाँ पे अंधी मछलियाँ पाई जाती हैं जिनका नाम कैपिओला संकराई रखा गया है, प्रोफेसर शंकर तिवारी के नाम पे I guess. ठीक है, जिन्होंने कुटुमसर की गुफाओं की खोज की थी। कुटुमसर की गुफाओं में जो है आपके चूने के कई सारे जो है विभिन्न तरीके के कलाकृतियाँ देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो इसलिए कुटुमसर की गुफाएं जो है वो काफ़ी फेमस है। कैपियोला संकराई नाम की अंधी मछलियाँ मिलती हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इसकी जो है एक सहायक नदी है जिसका नाम है मुनगा बहार। इस मुनगा बहार नदी में एक वाटरफॉल है जिसका नाम है तीरथगढ़ वाटरफॉल, जिसकी हाइट लगभग छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा है, लगभग लगभग 300 मीटर के, सॉरी 300 मीटर बोलता हूँ, तीन सौ, तीन सौ फीट की इसकी हाइट है। 300 मीटर बहुत ज़्यादा हो जाता है, 300 फीट के आसपास इसकी हाइट है जिस, और ये तीरथगढ़ वाटरफॉल जो है छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है।
आपको ये याद रखना है। ये दोनों नदियाँ गिर जाती हैं आपकी सबरी नदी में, ठीक है, तो आपको याद होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे कई सारी जो छोटी छोटी धाराएं हैं, जैसे कि आपका जिसमें कुछ वाटरफॉल है, जैसे कि आपका मेहंदी घूमर, तामड़ा घूमर, ठीक है, और बहुत सारे हैं, बहुत सारे घूमर घूमर नाम से बहुत सारी नदियाँ वाटरफॉल है। मेहंदी घूमर, तामड़ा घूमर और और भी बहुत सारे नाम मेरे को याद नहीं आ रहा, लेकिन सारे के सारे जो वाटरफॉल है वो आपके बस्तर और इसके आसपास के क्षेत्रों में है। और काफ़ी अच्छे अच्छे वाटरफॉल है जो कि छत्तीस मतलब मेरे ख्याल से इंडिया में कहीं नहीं है इस तरीके के वाटरफॉल। लेकिन दुर्गम एरिया होने के कारण जो है इसका और नक्सलाइट प्रभावित एरिया होने के कारण जो इसका डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका जो है ये नदी आगे जाती है और इस नदी में जो है एक जल मार्ग बना है जिसको छत्तीसगढ़ ने अपना राज्य स्तरीय पहला जल मार्ग घोषित किया है, ठीक है। और ये सबरी नदी में है, कोंटा तहसील के आसपास, ठीक है, सुकमा जिला। और इस ये छत्तीसगढ़ का एकमात्र और एकलौता आपका जल मार्ग है, राज्य स्तरीय जल मार्ग। इसके पश्चात जो है ये आपके कुनावरम करके एक जगह है, कुनावरम मैं देख लेता हूँ एक बार, हाँ कुनावरम एग्जैक्टली, कुनावरम आंध्र प्रदेश में जो है ये आपका गोदावरी नदी से मिल जाती है, ठीक है। इसके बाद जो है ये नदी आगे जाती है और आगे जाने के बाद जो है इसमें ओडिशा से एक नदी आती है जिसका नाम है पोचमपाद नदी, ठीक है। पोचमपाद नदी में जो है एक परियोजना है जिसका नाम है पोचमपाद प्रोजेक्ट, ठीक है। और इसके बाद जो है आगे जाके ये बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है, ठीक है। सबसे विवादित परियोजना जो गोदावरी में बन रही है उसका नाम है Polavaram Project. पोलावरम, कहीं कहीं इसका नाम आपको पोलावरम नाम याद रखना। Polavaram Project जो है सबसे ज़्यादा विवादित परियोजना है छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ क्या हमारे भारत की, ठीक है। इसके लिए बहुत लड़ाइयाँ हुई हैं और बहुत सारे चीज़ें हुई हैं अलग अलग समय में। Polavaram Project कहीं कहीं आपको इसका नाम इंदिरा सागर दिखेगा, कहीं कहीं इंदिरा सरोवर दिखेगा। लेकिन मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि इंदिरा सागर बांध जो है वो आपके नर्मदा नदी में स्थित है, इसलिए इसका नाम जो है वो आपको इंदिरा सरोवर लेना है ऐसा, ठीक है। लेकिन कई कई जगह आपको इंदिरा सागर भी मिलेगा। तो ये आपका विवादित प्रश्न बन सकता है छत्तीसगढ़ में। लेकिन मैं जो है जितना जानता हूँ कि आपका नर्मदा नदी में जो है इंदिरा सागर डैम बना है, इसलिए इसका नाम जो है इंदिरा सरोवर होना चाहिए, ठीक है, ऐसा मेरे अंदाज़ा है और कहीं कहीं मैंने पढ़ा है, ठीक है। तो आप Polavaram Project या फिर इंदिरा सरोवर प्रोजेक्ट, मैं इसी नाम से बोलूँगा इसको, ठीक है।
ये आपके आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और आपके उड़ीसा और इसके अलावा तेलंगाना, ये चार राज्यों में जो है इसका विवाद है, ठीक है। ये प्रोजेक्ट जो है एक्चुअली 1941 का है। इसकी परिकल्पना 1941 में की गई थी, जब मद्रास प्रेसिडेंसी हुआ करती थी, जब हमारा देश आज़ाद भी नहीं हुआ था, तब इसकी परिकल्पना की गई थी। बाद में 1980 में जो है तत्कालीन आंध्र प्रदेश सरकार ने जो है इसके लिए डेवलपमेंट चालू किया और इसके लिए एक प्रस्ताव पारित किया, ठीक है। बाद में जो है सबसे लेटेस्ट डेवलपमेंट इसमें था 2004 में जब है वाई एस आर रेड्डी जो है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हुए, तो उन्होंने जो है इसका भूमि पूजन किया और इसका निर्माण कार्य प्रारंभ किया। लेकिन अनेक बार जो है इसके निर्माण कार्य में अवरोध लगता रहा। उसका रीज़न क्या है कि कभी उड़ीसा ऑब्जेक्शन उठा देता है, कभी तेलंगाना, तो कभी हमारा छत्तीसगढ़ ऑब्जेक्शन उठा देता है। अभी जो भूपेश बघेल गवर्नमेंट ने क्या हुआ, इस Polavaram Project के ऊपर में जो है एक इंटरनल सर्वे कराया हमारे छत्तीसगढ़ प्रदेश का। उस इंटरनल सर्वे में ये रिपोर्ट शामिल की, रिपोर्ट आई कि अगर ये Polavaram Project बनता है जिसकी हाइट लगभग 40 मीटर है और 3.67 हेक्टेयर, ठीक है, थ्री, थ्री पॉइंट सिक्स सेवन लाख हेक्टेयर के आसपास जो है इसमें से सिंचाई की जाएगी और इसके अलावा जो है 960 मेगावाट के आसपास जो है विद्युत प्रोडक्शन किया जाएगा। तो ये प्रोजेक्ट है, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है। अगर ये बन जाता है तो छत्तीसगढ़ के लगभग लगभग 1300 एकड़ की भूमि जो कि कोंटा और उसके आसपास के एरिया के हैं वो डूब क्षेत्र में आ जाएंगे इसके, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ का एरिया कम हो जाएगा, वनों को नुकसान होगा, पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान होगा। इसके अलावा छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट का ऐसा अनुमान है कि अगर नदियों में बाढ़ आती है तो आपका छत्तीसगढ़ का काफ़ी सारा एरिया जो है वो लेटर ऑन भी जो है डूब क्षेत्र में आएगा, तो इससे छत्तीसगढ़ को काफ़ी ज़्यादा नुकसान है। तो Polavaram Project में जो है अभी ये निर्माणाधीन प्रोजेक्ट है, ठीक है। अब ये कब तक बनता है या फिर इसके ऊपर में क्या स्थिति होती है वो तो इन फ्यूचर पता चलेगा, लेकिन फिलहाल आपको गोदावरी नदी में ये Polavaram Project के बारे में और इसकी थोड़ी हिस्ट्री के बारे में जानकारी पता होनी चाहिए, ठीक है। तो मैंने जो है पूरी नदी गोदावरी अपवाह तंत्र को कवर कराने की कोशिश की है, ठीक है। और ये छोटा सा लेक्चर था, ज़्यादा बड़ा नहीं था। अगर आपको डाउट आता है किसी भी स्थिति में तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे या फिर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, जो भी आपके मन में डाउट है या फिर आपको वॉइस क्लियर नहीं हो रही होगी तो, ठीक है। इसके अलावा आपको एक और काम करना, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में एक थम्स अप डाल दीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को एटलीस्ट उन लोगों को जिनके पास पैसे नहीं है कोचिंग इंस्टीट्यूट को देने के लिए, या फिर मंडी निरीक्षक C G P S C, C G P S C, A C F, prelims, mains और बाकी सारे कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उनको जरूर जरूर शेयर करिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में जाके हमें Facebook और Instagram पे कंपलसरी फॉलो कर लीजिए, Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप Watsapp कॉन्टैक्ट ग्रुप से जरूर जुड़िए, अपने नाम और लोकेशन के साथ मुझे भेजिए, लिंक पे टैप करके मैं आपको Watsapp सपोर्ट ग्रुप में जोड़ लूँगा। ग्रुप पे जो भी सर्विसेज मिलती है आप उसका फ़ायदा उठाइए। और तब तक के लिए thank you so much for watching this video, have a good day.